जिसमें आपको एक डाइग्राम गिवन है इसमें तिर्बुजों की संग्या बतानी है इसके लिए आपको चार ओप्शन भी गिवन है तो कभी भी आपको इस प्रकार का डाइग्राम बने जिसमें तिर्बुज हो और उसमें वापिस से आपके तिर्बुज बने हुए हो तो इसके लिए हमारे पास में ट्रिक है सबसे पहले number of layer count करेंगे तो एक, दो, तीन तो यहाँ पर यह कितनी layer बनी हुई है तीन layer आपकी बनी हुई है तो सबसे पहले एक का एक हम लिख देंगे उसके बाद में आगे हमें इसमें दो जोड़ कर लिखेंगे तो एक प्लस दो कितना होता है तीन आपका हो जाता है इसी प्रकार से तीन में वापस है तीन यहाँ पर जोड़ कर लिखेंगे तो तीन और तीन कितना हो जाता है आपका छे हो जाता है तो यहाँ पर आपने देखा जो टोटल तिर्वुज है वो कितने बन रहे हैं छे और तीन नो और एक दस बन रहे हैं तो यहाँ पर आपके दस तिर्वुज बन रहे हैं इसमें सबसे नीचे वाले को आगे हमें छोड़ देंगे उसके आगे वाले को लेंगे और सबसे आगे वाले को छोड़ देंगे तो तीन और यहाँ पर हमें लेने पड़ेंगे तो दस और तीन कितने हो जाएंगे तेरह आपके तिरबुझ हो जाएंगे जो कि आपको उपसन नंबर D में गिवन है इसके अलावा आपके वन बाई वन भी गिन सकते हो लेकिन अगर नीचे और डिपे बने हुए आगे जिसमें आपको तिरबज पूछ लिए इसके नीचे और आगे तो इसे काउंट करना काफी मुश्किल हो जाता है इसके लिए हमने नमबर ओफ लेयर को काउंट किया नीचे लिखा उसके और में फर्ट लेयर को छोड़ दिया सेकंड लेयर को लिया थर्ट लेयर को छोड़ा अगर यहाँपर चौती लेयर होती तो उसे लेकर आपस में जोड़ेंगे तो कुल तिरबुजों की संक्या हमारी आ जाएगी इसके अलावा हम काउंट करते हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 तो 9 तिर्बुज तो आपके यहाँ पर देख सकते हैं आ गये हैं छोटे वाले तिर्बुज pros अब हम बात करते हैं यहाँ पर बड़े वाले तिर्बजों की बात करते हैं तो एक तिर्बुज तो आपका ये वाला बन जाएगा इसी प्रकार से आगे हम देख सकते हैं एक तिर्बुज आपका ये वाला बन जाएगा तो नो पलस दो कितना हो जाएगा आपका यहाँ पर ग्यारा तिर्बुज हो जाएगे लेकिन आपने यहाँ पर देखा दो तिर्बुज आपके और भी बन रहे हैं वो कैसे बनेंगे वो आपके दो तिर्बुजों के योग से बनेंगे जिस परकार से आपने देखा यह वाली लाइने और यह वाली लाइन है उससे हमारे दो त्रीबुज़ यहां पर create हो रहे हैं तो 11 प्लस दो कितना हो जाएगा आपका 13 हो जाएगा जो कि हमने formula से भी find out कर लिया है तो number of त्रीबुज़ कितने हो जाएंगे 13 आपकी त्रीबुज़ हो जाएंगे question है आपका जिसमें आपको 3 by 4 की एक table given है जिसमें आपके column की संख्या 4 है और row की संख्या आपकी 3 है यहाँ पर आपके 2 number यहाँ पर missing है जो कि आपको find out करने है ABCD option में से आपको find out करने है तो इसे हम solve करने की कोशिश करते हैं तो इसे column YG हम solve नहीं करेंगे क्योंकि आपको जो संख्या find out करने है वो आपकी row में लिखी हुई है तो यहाँ पर ही इसको first row consider करेंगे इसको second row मानेंगे और इसको हमें third row मानेंगे तो सबसे पहला operation ने first row के अंदर लगाएंगे तो एक को हमें एक लिख सकते हैं इसी प्रकार से चार को क्या लिख सकते हैं दो का square लिख सकते हैं तीन को हम क्या लिख सकते हैं तीन का square लिख सकते हैं तो सबसे पहले हमने एक का square किया उसके बाद में दो का square किया उसके बाद में तीन का square किया तो यहाँ पर किसका square करेंगे चार का स्क्वार करेंगे तो संक्या कौन से आ जाएगी चार चोके 16 आ जाएगी इसी प्रकार से सेकेंड रो में आपको कोई भी अंक फाइंड आउट नहीं करना तो यहाँ पर क्या लिका हुआ है एक दो तीन चार मतलब भी सिंपली एक नंबर सीरीज यहाँ पर लिकी गई है इसी प्रकार से यह बात करें थर्ड रो की हम बात करें तो दो से चार चार से छे मतलब यहाँ पर दो जोड़ा वापिस से हमने दो जोड़ा मतलब दो से चार पर गई तो दो में दो जोड़ा इसी प्रकार से 4 से 6 में गए तो 4 में दो जोड़ा इसी प्रकार से 6 से Q technique पर जाना है तो 6 में कितना जोड़ेंगे 2 जोड़ेंगे तो 6 और 2 कितना हो जाएगा 8 हो जाएगा तो उपर आपने 16 find out किया और नीचे आपने 8 find out किया तो ऐसा option कौन सा है ऐसा हमारा A option है तो A इस question का correct answer हो जाएगा सीरीज का आपका question है जिसमें आपके यहाँ पर 5 letter यहाँ पर missing है यह 5 letter आपको बढ़ने है जिसके लिए आपको 4 option यहाँ पर given है तो इसे हम solve करने की यहाँ पर कोशिश करते हैं तो यहाँ पर आप सीरीज को देखते हो तो 3D यहाँ पर लिखा हुआ है उसके बाद देखते हैं 3B यहाँ पर लिखा हुआ है इसी परकार से यहाँ पर आप पहले अगर देखते हो तो 2A लिखा हुआ है इसी परकार से 2C यहाँ पर लिखा हुआ है जबकि आप starting में चेक करते हो तो A, C और D यहाँ पर यह single लिके हुए हैं आगे यहाँ पर double लिके हुए हैं और last में हम चेक करें तो यह triple लिके हुए हैं तो यहाँ पर आपने देखा 4 letter का यहाँ पर प्रयोग हुआ है A, B, C, D A, B आपको दिखाई दे रहा है इसी प्रकार से B दिखाई दे रहा है इसी प्रकार से C दिखाई दे रहा है और D भी आपको दिखाई दे रहा है तो इन 4 लेटर का यूज करके हम इस सीरिज को पूरा करेंगे तो यहाँ पर first वाले हम आपको दिखाई दे रहा है A, C, D तो A, C, D में क्या missing है? B missing है तो यहाँ पर हमें क्या बढ़ देंगे? B बढ़ देंगे तो आपकी यहाँ पर series बन गई A, B, C, D A, B, C, D series यहाँ पर बन गई इसी परकार से हम आगे देखते हैं डबल A लिखा हुआ है और डबल C लिखा हुआ है तो बीच में क्या आना चाहिए? बीच में आपका डबल B आना चाहिए और लाश्ट में क्या आना चाहिए? डबल D आना चाहिए इसी परकार से आपका तीन बार B लिका हुआ है और तीन बार D लिका हुआ है तो शुरू में आपका तीन बार A आना चीए इसी प्रकार से आपका तीन बार C आना चीए तो यहाँ पर हमने सबसे पहले B भरा उसके बाद वापिस B भरा उसके बाद में हमने D भरा उसके बाद में A भरा और उसके बाद में हमने यहाँ पर C भरा है जो कि हमारा चौत्य आप्सन में यह answer हमें गिवन है तो यह इसका answer हो जाएगा नमबर सीरीज के आपका question है 7, 14, 28, 56, 112 और उसके बाद में question मारक है इसका मान आपको find out करना है A, B, C, D option में से तो कैसे से solve करेंगे तो अगर 7 को 2 से गुणा कर दिया जाए तो हम 14 पर पहुँच जाएंगे इसी प्रकार से 14 से हमें 28 पर पहुँचना है तो 14 को कितने से गुणा करना पड़ेगा तो यहाँ से 2 से गुणा करना पड़ेगा तो 14 दुना 28 इसी प्रकार से 28 से हमें 26 पर पहुचना है तो 28 को भी 2 से गुणा करेंगे तो 28 दुना 56 हो जाएगा इसी प्रकार से 56 से हमें 112 पर पहुचना है तो यहाँ पर भी 2 से गुणा करेंगे तो 56 दुना 112 हो जाएगा इसी प्रकार से 112 से हमें Question Mark पर पॉस्टना है तो 112 को 2 से गुणा करोगे तो 2 दूनी 4 2 एकम 2 2 एकम 2 मतलब भी 224 आपका अंसर आजाएगा Question Mark की जगह पर यहाँ पर B option आपका correct हो जाएगा तो इस सीरीज में हमने क्या किया पुड़तेक संक्या को 2 से गुणा करते हुए हम सीरीज में आगे बढ़े इसी प्रकार से 112 को 2 से गुणा करने परे 224 हमारा आंसर आया Question है आपका जिसमें आपको बेमेल विकल्प का चैन करना है इसके लिए A option 751 B option 734 C option 981 और D option 843 आपको given है तो कभी भी इस प्रकार का Question मिले तो उनमें संक्याओं को interchange करके या आपस में जोड कर या घटा कर हम चेक करेंगे तो सबसे पहले हम देखते हैं संक्याओं के बारे में तो सबसे पहले हम चेक करते हैं A option को चेक करते हैं तो यहाँ पर 700 क्याओं लिखा हुआ है B option में हमारा 734 लिखा हुआ है क्या लिखा हुआ है 734 लिखा हुआ है अगर 7 में से 4 को हम घटा दें तो हमें संक्या 3 प्राप्त हो जाएगी इसी प्रकार से C option को चेक करते हैं यहाँ पर हमें पहली संक्या में से तीसरी संक्या को घटा देते हैं तो हमें 8 प्राप्त हो जाएगा इसी प्रकार से D option में हम देखते हैं पहली संक्या में से तीसरी संक्या को घटाने पर हमें बीच वाले संख्या पांच प्राप्ते हो जाती है लेकिन ए ओप्सन को हम चेक करें साथ में से एक गटाएंगे तो आपको छे प्राप्त होगा लेकिन यहाँ पर बीच में पांच लिखा हुआ है तो यह हमारी डिफरेंट संख्या हो जाएगी और बाकि सभी संख्याओं में पहली संख्या माइनस से तीसरी संख्या है वो किसके बराबर होती है वो हमारी दूसरी संख्या के बराबर होती है इस लोजिक से हमने इस कोश्चन को सोल किया है और यहाँ पर हमारा ए बेमेल विकल पर हो जाएगा